Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals. मेरा नाम है निखिल भार्गव। दोस्तों, आज का ब्लॉग फोकस है तेज बल के ऊपर। तेज बल ये वनस्पति होता है, ये औषधियों में आता है, यानी आयुर्वेदिक औषधियों में होता है और ये वनस्पति होता है। इसका जो फल होता है, जैसा कि आप पिक्चर्स में देख रहे हैं, ये बड़े धनिए के बराबर होता है। बड़े धनिए का जो फल होता है उसके बराबर ये तेज बल का फल होता है, जिससे आपके अलग-अलग रोगों में इसका अलग-अलग प्रयोग होता है। और क्योंकि ये वनस्पति है, क्योंकि ये औषधि है, क्योंकि ये हर्ब है, मैं तीनों आपको बताया, तो इसके ज़ीरो परसेंट साइड इफ़ेक्ट्स हैं। आयुर्वेदिक में इसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। आयुर्वेदिक कोई सी भी दवाई लें आप तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होती हैं, अनलेस और अनटिल अगर आपको उसके यूज़ और उसकी क्वांटिटी अगर आपको नहीं मालूम है तो हर चीज़ का साइड इफ़ेक्ट्स है। तो इसकी क्वांटिटी और यूसेज के बारे में आज हम इस ब्लॉग में बात करेंगे। तेजबल दिखता कैसा है ये मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं ये किन रोगों में काम आता है, किन किन विभिन्न रोगों में इसको अलग-अलग तरीके से लिया जाता है। इसमें सबसे पहला रोग जो हम फोकस करने वाले हैं वो है अफ़ीम के विष का, यानी अफ़ीम, अफ़ीम का विष अगर उनकी बॉडी में आ गया है, बहुत रच बस गया है और उसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत हो रहे हैं, तो अफ़ीम के विष को दूर करने में ये तेजबल काफ़ी अच्छा काम करता है। किसी भी एडिक्टेड वाली जो चीज़ें होती हैं उन सभी को ख़त्म करने में ये काफ़ी अच्छा कार्य करता है। अब बात करते हैं कि इसको कैसे लिया जाता है। तेजबल को दोस्तों क्या करना है, अगर आप अफ़ीम के विष के लिए ले रहे हैं तो इसको पानी में घोट कर उसी पानी को आप बार-बार पीजिए, यानी तेजबल के फल को आप पानी में घोट लीजिए, अच्छे से उसको मैश कर लीजिए और उसको दिन भर में कम से कम तीन से चार बार उसका पानी पीजिए। तो उससे क्या होगा, जो भी अफ़ीम के बैक्टीरिया हैं, जो भी उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं या उसकी ओवरडोज हो गई है आपकी बॉडी में, तो उस चीज़ को ख़त्म करने में ये आपकी हेल्प करेगा। आपका एपेटाइट ख़त्म हो गया है, मतलब आपको कोई चीज़ रुचि नहीं होती, आपको कुछ भी खाने में अच्छा ही लगता है, तो उन सभी को क्योर करने में ये तेजबल मदद करता है। इसको भूख लगने में कैसे लेना है, आपको तेजबल के फल का पाउडर कर लीजिए और इसमें मिश्री मिला के अगर आप लेते हैं, कभी भी ले सकते हैं, इसका खाना खाने से संबंध नहीं, इसका कोई समय नहीं है। तो तेजबल को मिश्री से मिलाकर अगर आप लेते हैं तो ये भूख बढ़ाने में, आपकी जो एपेटाइट है उसको इंक्रीज़ करने में काफ़ी अच्छा काम करता है, जिससे आपको हष्ट-पुष्ट शरीर और कोई भी चीज़ अगर जैसे आपको खाने को हो, जैसे आपको रुचि हो, तो आप उल्टा सीधा मत खाइए, जैसे बाहर का खाना, चाट पकौड़ी या जो भी होता है स्नैक्स, जंक फूड वगैरह, उनको ना लेते हुए जो अच्छा खाना है, घर का खाना है, वो अगर आप लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे लाभ मिलेंगे और आप तेज़ बल का प्रयोग कर सकते हैं अपने भूख बढ़ाने में।
नेक्स्ट इसका सबसे अच्छा प्रयोग जो मैंने देखा दोस्तों तेजबल का, वो है दांत दर्द। जो आपके दांत दर्द होते हैं, आपको मसूड़े में दिक्कत है, आपके गम्स में प्रॉब्लम है, अगर आपको पायरिया भी है, जो गम्स में पायरिया हो जाता है, अगर वो चीज़ से भी अगर आप गुजर रहे हैं तो तेज बल का यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। बहुत लोगों ने देखा होगा पुराने टाइम में नीम की दातुन करते थे, नीम की दातुन करते थे, वैसा ही इसका आप अगर दातुन ले सकते हैं, दातुन करें आप इसकी। दांतों पे रगड़िएगा, मसूड़ों पे मत रगड़िएगा, क्योंकि अगर जिनको पायरिया होता है, अगर उनके गम्स में ज़रा भी प्रेशर आता है तो ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, तो वो चीज़ मत करिएगा। मुंह में दुर्गंध, दांतों में दुर्गंध, यानी आपको, आपके माउथ से अगर गंदी बदबू आती है तो उस चीज़ में भी तेजबल काफ़ी अच्छा काम करता है। इसको आपको सिर्फ दातुन करना है तेजबल को, और कहीं पे भी अगर, अगर, अगर आपको नहीं मिलता है तो आप मेरे से परचेज़ कर सकते हैं। तेजबल की छाल मेरे पास अवेलेबल है, तो आप उसका पाउडर बना के भी कंज्यूम कर सकते हैं, या उसका मंजन बना के भी पायरिया में या आपके दांत से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको क्योर कर सकते हैं। नेक्स्ट और आखिरी इसका जो फ़ायदा है दोस्तों वो है, यानी आपके शरीर में घाव है तो उन सभी को क्योर करने में काफ़ी अच्छा काम करता है। घाव में इसको क्या करना है, छाल या जड़ को दोनों को पीस के, या अगर आपको सिर्फ छाल मिल रही है तो उन, उसका पाउडर भी दोनों को पीस कर, यानी जो आपका वुंड है अगर उस पर आप थोड़ा सा पाउडर, ज़्यादा नहीं डालना है, अगर थोड़ा सा पाउडर भी अगर आप उसको घाव पे उसके ऊपर अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा भुरकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा काम करता है उस घाव को हीलिंग करने में, उस घाव को भरने में काफ़ी अच्छा काम करेगा तेजबल। तो ये छोटा सा ब्लॉग दोस्तों तेजबल के ऊपर, I hope आपको पसंद आया हो। और भी इस बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप इनसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, या इसको अगर आपको परचेज़ करना है तेजबल की छाल को तो आप मेरे से डायरेक्ट परचेज़ कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। So that's all for today guys. I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share my channel with your family friends. तब तक के लिए bye.